नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Shukla आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम जानकारी देंगे कि 2024 में आप अपने सेविंग अकाउंट यानी बचत खाते में कितना पैसा रख सकते हैं ताकि आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से कोई भी नोटिस ना आए, क्योंकि आज के समय में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट बहुत ज़्यादा सख्त हो चुका है और ऐसे में डर बना रहता है कि आपकी एक छोटी सी गलती आपके हाथ इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का नोटिस लग सकता है। जी हां दोस्तों, आप एक छोटी सी गलती करेंगे और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपको नोटिस थमा देगा और अगर आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का नोटिस मिल गया तो उसमें आपको 100% से लेकर के 400% तक की पेनाल्टी देनी पड़ सकती है, यानी भरना पड़ सकता है। आपके ऊपर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट 400% तक की पेनाल्टी इंपोज कर सकता है, जो कि बहुत ही हैवी पेनाल्टी होती है, क्योंकि आज के समय में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपके सेविंग अकाउंट पर लगातार नजर रखे हुए है। तो उससे बचने के लिए आपको पता होना चाहिए कि सेविंग अकाउंट की क्या लिमिटेशन है, आप सेविंग अकाउंट में कितना पैसा रख सकते हैं, कितना जमा कर सकते हैं, कितना निकाल सकते हैं, ताकि आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से कोई भी नोटिस ना आए और आपके ऊपर पेनाल्टी इंपोज ना हो। तो आज की इस वीडियो में हम आपको इसी विषय पर जानकारी देने वाले हैं। बस आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, साथ ही चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू कर लेते हैं। दोस्तों सेविंग अकाउंट में कितना पैसा रख सकते हैं यह जानने से पहले आप सभी को यह जानना बहुत ही आवश्यक है कि आप अपने सेविंग अकाउंट में एक फाइनेंशियल ईयर यानी एक वित्तीय वर्ष में कितना पैसा कैश में डिपॉजिट कर सकते हैं और कितना आप कैश विड्रॉल कर सकते हैं अपने सेविंग अकाउंट से एक फाइनेंशियल ईयर में। और उसके साथ ही यह भी जानना आवश्यक है कि एक दिन में आप अधिकतम कितना रुपया कैश डिपॉजिट कर सकते हैं और कितने रुपए कैश विड्रॉल कर सकते हैं अपने सेविंग अकाउंट से, ताकि आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से नोटिस ना आए। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं, आप अपने सेविंग अकाउंट में एक वित्तीय वर्ष में अधिकतम 10 लाख रुपए कैश डिपॉजिट कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, मैं सिर्फ और सिर्फ कैश की बात कर रहा हूं, यहां पर चेक, नेफ्ट, आरटीजीएस, यूपीआई की बात नहीं हो रही है, यहां बात हो रही है सिर्फ और सिर्फ कैश की। अगर आप एक वित्तीय वर्ष में 10 लाख रुपए से अधिक कैश डिपॉजिट कर देते हैं तो आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का नोटिस मिल सकता है। साथ ही दोस्तों हम आपको यह भी बताना चाहते हैं कि आपके जितने भी सेविंग अकाउंट हैं उन सभी को जोड़ करके इनकम टैक्स के द्वारा यह लिमिट तय की गई है, यानी एक व्यक्ति उसके कितने भी सेविंग अकाउंट हों उन सभी की जो लिमिट है एक फाइनेंशियल ईयर की वो 10 लाख रुपए है। आप ऐसा नहीं कर सकते कि आपके अगर 3 सेविंग अकाउंट हैं तो किसी में आप 10 लाख डाल देंगे, किसी में 5 डाल देंगे, किसी में 3 डाल देंगे तो आपको नोटिस नहीं आएगा। अगर आपने 10 लाख रुपए की लिमिट को क्रॉस किया है एक वित्तीय वर्ष में कैश डिपॉजिट करने में, फिर वो चाहे आपके 4 सेविंग अकाउंट हो, 5 सेविंग अकाउंट हो, 10 सेविंग अकाउंट हो, लेकिन सभी को जोड़ करके जो लिमिट है वो मैक्सिमम 10 लाख रुपए है। अब मान लीजिए अगर आपकी 5 सेविंग अकाउंट हैं और आपको 10 लाख रुपए की लिमिट दी गई है तो आप सभी में 2-2 लाख रुपए ही जमा कर सकते हैं एक वित्तीय वर्ष में। इससे ज्यादा अगर आप डिपॉजिट करेंगे और 10 लाख रुपए की लिमिट को अगर आप क्रॉस करते हैं आपके पैन नंबर से, तो फिर दोस्तों आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का नोटिस मिल सकता है। और इस भूल में भी आप मत रहिएगा कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट नहीं पकड़ पाएगा।
बहुत सारे लोग सोचते हैं कि मेरे उस खाते में तो पैन कार्ड लिंक नहीं है तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट मुझे पकड़ नहीं पाएगा, या मेरे उस खाते में आधार लिंक नहीं है। दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं आज के समय में सारा सिस्टम सेंट्रलाइज हो गया है। आपका आधार कार्ड आपके पैन कार्ड से लिंक है, आपका पैन कार्ड आपके आधार से लिंक है, आपका मोबाइल नंबर आपके आधार पैन दोनों से लिंक है। तो उस स्थिति में आप बच नहीं सकते। आपका अगर कहीं मोबाइल नंबर लगा है तो भी पकड़े जाएंगे, आधार नंबर लगा है तो भी पकड़े जाएंगे और पैन कार्ड लगा है तब भी पकड़े जाएंगे। तो ये इस होशियारी में आप मत रहिएगा कि मेरा पैन नहीं लिंक है तो हम पकड़े नहीं जाएंगे। अधिकतम आपकी लिमिट 10 लाख रुपए है। आपके खाते 10 हो 20 हो, इससे लेना देना नहीं है। आपको एक सेविंग अकाउंट में अधिकतम 10 लाख रुपए ही कैश डिपॉजिट कर सकते हैं। उससे ज़्यादा अगर आप डिपॉजिट करते हैं तो आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का नोटिस मिल सकता है। इसके साथ ही दोस्तों अगर हम कैश विड्रॉल की बात करें, मैं सिर्फ कैश विड्रॉल की बात कर रहा हूं, यहां पर मैं अन्य विड्रॉल्स की बात नहीं कर रहा हूं। जैसे लोग यूपीआई के माध्यम से ले लेते हैं या आरटीजीएस के माध्यम से पैसा ले लेते हैं, उसकी यहाँ पर कोई मैं बात नहीं कर रहा हूँ। मैं सिर्फ बात कर रहा हूँ जो आप बैंक से या एटीएम से कैश विड्रॉल करते हैं तो वो उसकी जो लिमिट है सेविंग अकाउंट की वो भी है 10 लाख रुपए। आप एक वित्तीय वर्ष में अधिकतम 10 लाख रुपए ही कैश निकाल सकते हैं बैंक के माध्यम से, एटीएम के माध्यम से। वो फिर चाहे आप 4 बैंकों से निकालें, 6 बैंकों से निकालें या 10 बैंकों से निकालें, सबकी जो लिमिट है टोटल जोड़ करके वो सिर्फ 10 लाख रुपए है। इससे ज़्यादा अगर आप एक वित्तीय वर्ष में कैश विड्रॉल करते हैं तो भी आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का नोटिस मिल सकता है और आपसे जवाब मांगा जा सकता है। अगर आप उसे एक्सप्लेन नहीं कर पाए कि ये पैसा आप कहाँ ले गए, इतना कैश आपने क्यों निकाला, तो आपके ऊपर 100% से लेकर के 400% तक की पेनाल्टी income tax department impose कर सकता है। अब दोस्तों अगर आप आईटीआर फाइल करते हैं तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं। अगर आप आईटीआर में दिखाते हैं, आपका कोई ऐसा काम है जहां पर आपको कैश का ही काम करना होता है, तो उस स्थिति में मैं तो यही कहूंगा आप एक करंट अकाउंट खुलवा लीजिए, चाहे आप सेल्फ करंट अकाउंट खुलवा लें या फिर बिजनेस के नाम से करंट अकाउंट खुलवा लें और उसमें आप लेन देन करिए। क्योंकि उसकी जो लिमिट है वो है 50 लाख रुपए, सेविंग की लिमिट 10 लाख रुपए है। तो अगर आप आईटीआर भर रहे हैं और उसके बाद आप अपने आईटीआर में सब दिखा रहे हैं कि हाँ ये कैश मुझे यहाँ से मिला है, मैंने यहाँ दिया है, तो फिर आपको दिक्कत नहीं होगी। आपको नोटिस भी आएगा और आप आईटीआर भर रहे हैं, प्रॉपर आप दिखा रहे हैं, आप कोई 420 फ्रॉड नहीं कर रहे हैं, आप टैक्स की चोरी नहीं कर रहे हैं, तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं, आप ज़्यादा भी डिपॉजिट कर सकते हैं और ज़्यादा भी विड्रॉल कर सकते हैं। बस अगर आप 20 लाख के ऊपर जाएंगे तो फिर आपको 2% टीडीएस देना होगा। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि एक दिन की क्या लिमिट रखी गई है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के द्वारा सेविंग अकाउंट के लिए। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं आपके सेविंग अकाउंट के लिए इनकम टैक्स के द्वारा 2 लाख रुपए की लिमिट तय की गई है। आप अधिकतम एक दिन में अपने सेविंग अकाउंट में अधिकतम 2 लाख रुपए कैश डिपॉजिट कर सकते हैं और एक दिन में आप अधिकतम 2 लाख रुपए ही कैश विड्रॉल कर सकते हैं। इससे ज़्यादा अगर आप करते हैं तो हाई वैल्यू ट्रांजैक्शन की नज़र में आ जाएंगे और आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट नोटिस भेज सकता है। फिर आप चाहे 3 बैंकों से निकालें, 5 बैंकों से निकालें या एक बैंक से निकालें, लिमिट आपकी 2 लाख रुपए ही है। आपको 2 लाख रुपए के अंदर ही कैश विड्रॉल करना है एक दिन में ही।
और अगर आपके पास ज़्यादा कैश है, मान लो आपको ज़्यादा डिपॉजिट करना है तो आप तीन दिन में कर दीजिए। ज़्यादा कैश डिपॉजिट करना है तो आप तीन दिन में कर दीजिए, लेकिन ध्यान रहे आपकी एक फाइनेंशियल ईयर की लिमिट भी दस लाख रुपए ही है। वहीं अगर आपको विड्रॉल करना है ज़्यादा कैश तो भी आप ऐसा कर सकते हैं कि दो लाख से ज़्यादा एक दिन में विड्रॉल मत करिए, क्योंकि फिर आप Income Tax की नज़र में आ जाएंगे। आप डेढ़ डेढ़ लाख रुपए करके तीन दिन में निकाल लीजिए, आपको ज़्यादा आवश्यकता है तो आप ज़्यादा विड्रॉल करिए, लेकिन दो लाख रुपए से अधिक का वैल्यू ट्रांजेक्शन मत करिए, क्योंकि दो लाख रुपए से बड़ा ट्रांजेक्शन अगर आप कैश में करते हैं तो आप Income Tax डिपार्टमेंट की नज़र में आ जाएंगे और फिर आपको Income Tax डिपार्टमेंट का नोटिस मिल सकता है। तो उनसे बचने के लिए आपको दो लाख रुपए से कम का ही ट्रांजेक्शन करना है, चाहे आपको डिपॉजिट करना हो चाहे आपको विड्रॉल करना हो, एक दिन में आप ना करें। अब हम बात कर लेते हैं आप अपने सेविंग अकाउंट में कितना पैसा रख सकते हैं ताकि आपको Income Tax डिपार्टमेंट की तरफ से कोई भी नोटिस ना आए, आप पेनाल्टी से बचे रहें Income Tax की और नोटिस से भी बचे रहें। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं कि Income Tax के द्वारा ऐसी कोई भी लिमिट तय नहीं की गई है कि आप अपने सेविंग अकाउंट में कितना पैसा रख सकते हैं। आपका सेविंग अकाउंट है, आपका पैसा है, जितना मर्जी चाहे आप अपने सेविंग अकाउंट में पैसा रख सकते हैं, उससे Income Tax डिपार्टमेंट को कोई भी दिक्कत नहीं है। पचास लाख रखिए, एक करोड़ रखिए, हो सकता है कोई ऐसा व्यक्ति है, मान लीजिए वो दो लाख रुपए प्रतिवर्ष बचा रहा है और वो पिछले बीस सालों से पैसा जमा कर रहा है अपने सेविंग अकाउंट में, तो आज की डेट में उसके सेविंग अकाउंट में जो अमाउंट होगा वो हो जाएगा चालीस लाख रुपए। तो कुल मिलाकर के उससे Income Tax डिपार्टमेंट को कोई भी दिक्कत नहीं है। कोई लाख, दो लाख, तीन लाख रुपए प्रतिवर्ष बचा रहा, अपनी सेविंग अकाउंट में जमा कर रहा है और वो टैक्स पेयर भी नहीं है, तो आज की डेट में उसके खाते में जो बैलेंस होगा सेविंग अकाउंट में पचास साठ लाख रुपए होगा, उससे Income Tax डिपार्टमेंट को कोई भी दिक्कत नहीं है। आपका पैसा है, आप अगर सेविंग करके जमा कर रहे हैं और अगर आप टैक्स पेयर के दायरे में आते हैं, टैक्स भी पे कर रहे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं, आप कितना भी पैसा अपने सेविंग अकाउंट में रखें, Income Tax के द्वारा ऐसी कोई लिमिटेशन नहीं, आरबीआई के द्वारा भी ऐसी कोई लिमिटेशन नहीं बनाई गई है कि आप अपने सेविंग अकाउंट यानी बचत खाते में कितना पैसा रख सकते हैं। जितना मर्जी चाहे आप पैसा रख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। दोस्तों आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। साथ ही चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के हेल्पफुल वीडियो मैं आप लोगों के लिए इस चैनल पर लाता रहता हूं। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।